तोड़ी जाएर स्टाडी टोपीक. इज्डी ओर स्टॉटी तॉटीक इजोशचार डी ओरीजिए आप इंडिन पोलिटिकलपी। पका इंडिन पोलिटिकल फिलोषयवी का ओरिजिन कैसे गवा? या ह stairs! िडिन जी पोलिटिकलपी और इंडिन प्रोको Спल्पी구요 Sug Mossos का उदे कैसे हुआ What was the background of this scenario इस परिदर्शे के पीछे का जो प्रश्ट भूमी थी वो क्या थी देखे मनु के political ideas के बारे में we will discuss about the political ideas, economic ideas, social ideas of मनु and धर्मा and punishment and last theory in सबसे पहले we should know about what is the status of Indian political philosophy in ancient India प्राचीन भारत में इन विचारों के पीछे का जो चिंतन रहा है वो चिंतन कैसा रहा है इस पर हमें ध्यान देना होगा without this background यदि हम इस प्रश्ट भूमी को नहीं समझेंगे we cannot find out the relevance of ideas of ideas of manu हम manu के जो विचार है उन विचारों के अध्यन में वह conclusion प्राप्त नहीं कर सकेंगे जो निसकर्स हमें मिलना चाहिए अथ्वा जो dispute होगा या जो बहस होगी उस dispute के बीच उस talking के बीच कोन से ऐसे region रहे हैं काजेज रहे हैं जो काजेज हमें ये identify करवाते हैं कि वास्तम में जो हमारे बीच differences हैं अथ्वा जो current Indian political scenario में अथ्वा social style में social life में day to day की life style में जो बदलाव हैं जो परिवर्तन हैं वो किस तरह से प्रभावित कर रहे हैं इसको जानने से ही हम पूरी तरह से इसे समझ पाना इसी के साथ आज के अध्यन के विशे में we will know about how to origin of God who was Brahman and who is Brahman Brahman कौन थे कलरगी कौन थे प्रोहित कौन थे और जिस टर्म का आज यूज किया जाता है ब्रहमन वो क्या थे how divide of our society हमारी जो समाज है वे किस तरह से विभाजित हुआ किस तरह से our society divided in classes हमारी समाज को किस तरह से वर्गों में विभाजित होना पड़ा what are the sources of Indian political philosophy भारती राजनितिक दर्शन की सुरूत क्या है how to we find out हम इसी कैसे प्रस्तुत कर सकते हैं कैसे प्राप्त कर सकते हैं इन सब में हमें एक ट्रेलिंग स्टेडी करनी होगी एक ऐसा फिल्ड स्टेडी करना होगा जो अब तक रिसर्च किया गया है उस रिसर्च के अंतर का जो content है इस contents को step by step हमें add करना होगा जिसके माध्यम से ही we can understand the origin of God origin of Indian political philosophy origin of Indian political thought and how to relevance of Indian political thought कैसे हमारा जो भारती राजनितिक दर्शन है या राजनितिक चिंतन है प्रासंगिक है वै उदित कैसे हुआ और के सोर्च क्या है yesterday we have discussed about the evidence of Indian political thought जो भारती राजनितिक चिंतन है उसके स्रोध क्या है इस पर हमने जिक्र किया many sources are not scientific and many sources are scientific बहुत से अध्यन के जो स्रोध है political thought के जो sources है एवेज्यानिक है और वेज्यानिक भी है ये sources क्या रहे है कैसे जो मनु के ideas है अथो हम कह सकते है political, social and economic ideas of manu मनु के उन विचारों में या मानवध्रम सास्त्र जो मानवध्रम सास्त्र अथो हम मनु स्मर्ती में विचार डिस्क्राइब किये गए है what was the background of these ideas उन विचारों का इतिहास क्या था history क्या थी प्रस्ट भूमी क्या थी इसलिए because in the next classes we will discuss about the divine theory of state which propounded by the manu manu says that king as well as god it means king is a god according to manu king is not only god but king is a supreme god manu का ये कहना है कि जो राजा होता है वे बगवान की तरह है जैसे बगवान है वैसे ही राजा है ने केवल इतना ही है ने केवल राजा का प्रयावाची राजा जो है इस्वर का प्रयावाची है अपे तू वह better than god इस्वर से भी सरवस्रेस्ट है because the king has hold the eight merits of god वह इस्वर के आठ divine virtue से संबन होता है देव्य गुनों से परिपूर्ण होता है इसलिए मनु का राजा महा देवता होता है और उस राजा को विपुल के द्वारा जनता के द्वारा प्रजा के द्वारा डिस्मिस नहीं किया जा सकता पदच्यूत या पद से नहीं हटाया जा सकता ये भी खास्यत है आखिरकार मनु ने ऐसा क्यूं कहा वाट इस दे रीजन ओप मनु ज दिवाइन आइडिया ओप किंग मनु के ऐसे देविये विचारों के पीछी क्या कारण था इसको trace out करने के लिए हमें इंडस वेली सिविलाइजेशन से बिगिनिंग करनी होगी इट मेंस फ्रॉंग दे इंडस वेली सिविलाइजेशन टू विदाज लिटरीचर उपनिशद पुरान एंड कोटिल्याज अर्थ सास्त्रा यहां तक की हमें यात्रा करनी होगी जिसके माद्यम से वी कैन अंडस्टेंड डैट वाही मनु सेज दैट किंग इजे गौट मनु ऐसा क्यों कहते हैं कि राजा एक देवता होता है बहुत से विचार जो मनु के आइडिया जो मनु है we will agree और we will not agree हम सहमत भी होंगे और एह सहमत भी होंगे because many ideas will depend on scientific reason and not depend will be scientific reason बहुत से विचार वेज्यानिक संदर्व पर आधारित होंगे और वेज्यानिक संदर्व पर आधारित नहीं होंगे जिसके बारे में हम आपस में बिसकस करेंगे परीचर्चा करेंगे आपसे भी उसका जवाब मांगा जाएगा मैं भी आपके क्योशन का एंसवर दोंगा इसे कैसे इसके लिए हमें बैक्ग्राउंड है जो PPT I will share with you PPT मैं आपके साथ PPT share करूँगा और उस PPT में थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना है और समझना है कि जो sources हैं उसको किस तरह से find out किया गया है अथवा जो social life रही है उस ancient old man भी उसको कहा जा सकता है अथवा हम कह सकते होमोसोफियन एरा जो विज्यानिक मानव या जिसको हमोसोफियन scientific name of the human है उससे पहले की जो स्टेती है उसको step to step हमें एक दूसरे के साथ attach करना होगा can you see the PPT yes sir okay yes sir now you can see okay okay thank you now you can see in the picture first picture is the Indus Valley civilization शिंदू घाटी सब्यता की एक picture है यह हमारे पास archaeology के माद्यम से एक scientific source अवलेबल है इस picture से और इस facts के माद्यम से इस source के माद्यम से हम यह जान पाते हैं we know that before around 5,000 years ago a urban civilization exists in India भारत में वास्तम में यह प्रमाण वे ग्यानिक तत्थे के रूप में हमारे पास उपलब्द है कि एक ऐसी नगरी सब्यता रही है जिसके बारे में आप सभी जानते हैं सबने नाम सुनाओगा सिंदू घाटी सब्यता का हाँ सर इंडिया में एक ऐसी सिवलाइजिशन थी एक ऐसी सोसाइटी थी यद पी उसका लिट्रेचर हमारे पास अवलेबल नहीं है उस समय की लाइप स्टाइल के एक्रूपमेंट, सौर्सेज, और मोड ओप प्रोडेक्शन और मोड ओप एक्जिस्टेंस ओफ हुमन इसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं वाट वर्दी देट टाइम गौड्स ओफ हुमन सोसाइटी ऐसे कौन से देवता थे, ईस्वर थे और शूपर नेच्रल पावर्स वाज अवलेबल ऐसी कौन से सरूच सक्तियां उस समय उपलब्द थी जिनके प्रजेंस को इन्डेस वेली के पीपुल असेप्ट करते थे और मन मंलत पрь लूपरत गुर्स काच्ष के प्लेश्ण स्विश्श istoा असेफश्फंस तर वर्द तर गौाइबल जिल्ट करेंसRO काच्ष स्मिश्ट काच्ष अवेली काम प्लेश पर आथिक थे ताफ Üर्द उन्डेश्य थे अन्डेश्य मगनों डिजाइन, स्टॉंस, ऐसे कोई भी तत्थे और साक्षे हमें उपलब्द नहीं हैं या नहीं मिले हैं कि उस समय मंदिर था, उसके पुजारी थे, जो इमेज क्रियेट की गई, सूपर नेचरल पावर्स के लिए वो इमेज भी नैचर से बिलोग करती थी, इट मीन्स, ट्री, सेच एज पीपल, एनिमाल्स, बुल, हॉर्स, लॉड़ सिवा, पासुपती, मात्र सक्ति को महत्व देने वाला यह समय था, यह सबसे बड़ा अपने पास एक सोच से, जिसके मात्यम से हैं, एक्जिस्टेंस ओप हुमन, जो मानों की उपस्तती है, उसके बारे में, वो भी इंडिया के संदर में है, इंडियन पोलिटिकल थोर्ट्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए कि वास्तम में इतना किया जाए, उनको कैसे रिखांकित किया जाए, इसलिए हमें इंडिस्वेलिस सिवलाइजेशन और देट ताइम लाइश्टाइल ओफ हुमन, इसके बारे में देखना होगा, शेकिंड पिक्चर यू कैन सी, वेदिक सिवलाइजेशन, वेदिक सब्यता की बात, जब हमारे पास, अनुरिटन लिटरेचर वाज अवलेबल इन वेदिक एरा, जिन वेदों की बात हमने कल की, कितने वेद होते हैं, how many types of Vedas, four types of Vedas, no. 1 is that Rig Veda, second is Asam Veda, third is Yesur Ved and fourth is Ather Ved, Rig Ved is oldest and most important Ved and the Ather Ved is newest Ved. जो वेदाज civilization है उस वेदाज civilization के जो literature अवलेबल है वेर literature ठीक ऐसे ही था जैसे कि शुक्राथ Monologue Style of study शुक्रात की जो सम्वान सेली थे शुक्रात की सम्वान सेली फोर्थ बीसी है चाव चोती सताबदी इसा पूर्व है बट इंडियन स्टाइल औप क्यूसन एंस्वर क्यूसन एंस्वर इस्ट्वाइल वाज अवलेबल इन 1500 बीसी it means around 1200 years old rather than western political philosophy yesterday student asked the question that how we find out that Indian political philosophy oldest rather than western political philosophy हम ये कैसे पता कर सकते हैं कि भारती राणितिक दर्षन पस्यमी राणितिक दर्षन से पुराना था पस्सिमीरार्नितिक दर्सन जो चोथी सताबदी ईसा पूर्व सुरू हुआ इट मेंस जो पहली सताबदी ईसा पूर्व माईसा ईस्वी मानी जाती है उससे 400 सालों पहले वो दर्सन अवलेबल हुआ है जो वर्बल या जिसको कह सकते मोखिक रूप से वो विद्यमान था ऐसा ही वर्बल कम्यूनिकेशन और लिट्रेचर हमारे पास 1500 सालों पहले अवलेबल था इट मेंस 1100 से 1200 साल पुराना हमारा वही क्यू सनैंस रत्वा मोलो लगी स्टाइल का जिसमें उपनिसदों की बात दिकाई जई गई जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं कि एक सफेद जो वस्त्रों में और उसके बाल है वो एक रिसी सैज के रूप में एक टीचर के रूप में विराजमान है और आसपास जो उसके स्टूडेंट से उनको वो टीचिंग करा रहा है पढ़ा रहा है उपनिसद इसका मतलब होता है कि गुरू के पास बैट कर ज्यान प्राप्त करने वाले बच्चों का एक समू है विध्यारतियों के ऐसा समू है निर्भाइद टीचर एगरूप ओपी स्टूडएंट से निर्भाइद टीचर चात्रों का ऐसा समू है जो सिक शक्र के पास बैठकर समीप बैठकर नौलेज अचीव करता है ज्याना जित करता है उसे उपनिसद कहा गया है तीसरी पिक्चर जो आपको आगे भी दिखाई दी जाएगी ये सिविलाइजेशन का जो इंडस सिविलाइजेशन है उसका एरिया बता रहा है जो बैसिकली सिम्ला करेंट स्टेट ओप इंडिया या प्रोविंस ओप स्टेट इंडिया देन कच्छ का रन और पाकिस्तान तो मान सकते हैं लगभग 2350-1700 बीसी के आसपास इसका काल रहा है कुछ अवसेश जो हमें मिले हैं वो लगभग 5000 इयर्स अगू की मिले है पाँच अजार सालों पहले के अवसेश मिले हैं जिसमें सान्ती परोया महासवा का जिक्र भी किया जाएगा जो आगे आपके सामने होगा इस तस्वीर में कुछ इमेजेज आपको दिखाए दे रहे हैं जो इंडेस्वेली सिवलाइजेशन की गोड्स विशेश लूप से मात्र शक्ती गोडेज फीमेल कोडेज को बुल और अधर इमेजेज भारती राणितिक दर्शन के मुखे स्रोथ क्या रहे हैं इस्टोरिकल रिकोड्स ट्रेवल नौट्स लिट्रेरी वाक्स इंशिवलाइजेशन रिलिजियस टैक्स महा काविलाइक महा भारत रामायन वेदाज अपनिशत पुरान सहीताय और इस्मृतियां एट्सेक्ट्रा यह उत्तर आपको देना है यह जो अपने मुखे सोर्स रहे अब इन सोर्सों के बारे में हम विस्तार से परी चर्चा करेंगी लेकिन उससे पहले स्टेप बाइस्टेप हमें आगे बढ़ना होगा यह यह की अजोनर पुंट्स ओफ दे इन्द्स वेली सिविलिजए़एएं थिज आपाओ 4,500 years old, is preceded by a very long period measured in tens and hundreds of thousands of years, during which man did not know the use of the metals, had no agriculture, and was living as a man food gather, here is a junior that says that this was 4,000 years old, and this was the time of life style, when it was about the time of life, when it was about the time of life, when it was about the time of life, when it was about as it was about the time of life, but in 4,5-4,000 year old, it was the ultimate विष्कार हो चुका था, इनोवेस नोवेशन हो चुका था, रीसर्च हो चुका था इसलिए इन्डेस वैली शिवलाइजिशन वाजर अरिवन सिवलाइजियशन इस दा बिगिनिं इस स्टेज आव द शिवलाइजिशन literary works and such other sources in this context for they are just not available अपने पास वो लिखित साहिते में तमाम तरह के source अवलेबल नहीं है परन्तु इन sources में जो हमने find out किया है हमारे historian ने, हमारे anthropologist ने, मानुष सास्त्रियों ने, archaeologist ने उनको हम जोड कर जब देखते हैं एक combination के रूप में, ग्रूप के रूप में हम इसे देखते हैं तब बहुत सी चीजों को हम find out कर सकते Now, man learn to write only at a later stage in the development of his social life This does not mean that we are completely helpless in the matter देखे, लिखन जो सेली है उसका विकास मानो जीवन में बहुत बाद में होता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यदि हमारे पास लिखित साक्षे या साहित उपलब्द नहीं है तो हम सभी source खो देते हैं, ऐसा नहीं है उस समय की social style को, उस समय के equipments को, उस समय के tools को, उस समय की mode of production को, existence को हम देकर यह find out कर पाएंगे कि वास्तम में यह था या नहीं था With the help of archaeology, ethnology, anthropology, anthropology, efforts can surely be made to reconstruct a picture of life as it obtained in the ancient past हमारा जो प्राचिन इतिहास रहा है, उस इतिहास को इन साक्षों के मादिम से हम समच सकते हैं, अभिव्यक्त कर सकते हैं देखें, इसका मतलब है, कि जिन sources का यहां जिक्र किया जा रहा है उन sources के background को हम trace out करते हैं रेखांकित करते हैं, तो हमें मालूम होता है कि उस समय की lifestyle के साथ, उस समय की social life के साथ what was the available and what was not available क्या उपलब्द था और क्या उपलब्द नहीं था इसी से हमें यह समझ आएगा कि मनू के जो ideas हैं मनू's ideas concerned with the social system, economic system, political system, religious system, law and punishment system scientific हैं या unscientific हैं, विज्ञानिक हैं अथ्वा एविज्ञानिक हैं इसको हम समझ पाएंगे to determine the stages of socio-economic evolution on scientific basis, the best Christian is man's mode of production and appropriation of food and other materials for his individual and social life उसके व्यक्तिकत जीवन में उसका एक तरीका था उत्पादन का, उसका एक तरीका था भोजन संग्रहन का उसका एक तरीका था भोजन संग्रहन के लिए weapons का यूज करने का ये सब अभिव्यक्त करते हैं stages of development they represent the stage of development विकास की कोन सी अवस्ता रही है उस समय उसको अभिव्यक्त करते हैं उस समय क्या written sources थे या नहीं थे उसको अभिव्यक्त करते हैं I will share the PDF format मैं उसका PDF format आपको share कर दूँगा यहां के विप में आपको बताने के लिए कि किस तरह से जो system रहा है उस system को हम define कर सकते हैं according to anthropologists have divided social evaluation into three stages savagery stage, दास्ता के अवस्ता, बार्बेरियन के अवस्ता और नगरी अवस्ता थ्वा सब्यताओं के विकास की अवस्ता थ्री स्टेजेज में डिवाइड किया है जैसा कि Sir John Morsell ने कहा है 5000 years ago, even before the Aryans, Arya लोगों के आने से पहले, were heard of the Punjab and Sindh were enjoying an advanced civilization closely again but in some respects even superior to that of the contemporary Mesopotamia and Egypt समसामी की जो मेंसों मेंसा पोटा में और मिश्तर की सब्यता आए रही है, उन सब्यताओं की तुलुना में एक विक्सीत सब्यता रही है This is what discovered at Harappa and Mohan Jodaro now placed beyond Cushan इन इस्थानों पर कोई प्रशन अच्छे नुटपन नहीं होता है, जो हमारे पास अवलेबल है The industrial civilization was mainly urban and its wealth compromet extensive trade with the outside world, transport by vehicle vehicles and bots was not unknown Dekhi Sindhukati सब्यता एक नगरी सब्यता थी वो इस नगरी सब्यता का जो 5000 सालों से आगे बढ़ते हुए development हुआ This, that was the symbol of developed society in Indus Valley civilization because they not unknown the boards and vehicles and many vehicles of transport, many other aspects of transport. Beyond the India, Inside the India It is remarkable that over such a vast area, a homogeneous civilization with its irrigated farming, sinchit karsi, handicraft and trade, savers and municipal water system, port fortified citadels and two-story private houses with courtyards and public baths and musical instruments and pictographic writing florists in our country some 5000 years ago ये वास्तम में एक विजाती समुदाय वाली सब्यता थी जिसमें तमाम तरह के विकास के शाक्षे हमारे पास उपलब्द हैं उनकी हस्तम में उनकी हस्तमाम तरह के जो आज की तारिक में हम देखते हैं एसी नगरी सब्यता में हमारे पास अवसेश उपलब्द हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि आवार पॉलिटिकल थौट वाज ओल्डेष्ट रेढर देन बैस्ट पॉलिटिकल थौट पस्षी मी राधिक चिंतन की तुन्ना में हमारा भारती राधिक दर्शन प्राचीन था ओल्डेष्ट प्राचीन था पिजट का यहां कहना है। इसी के साथ पिजट का जो विचार है पिजट यह कहना चाह रहे हैं कि वास्तम में ऐसे राजा जो प्रोहित रूप में राजा थे बुद्धिमान राजा थे अथ्वा ए नियंत्रित सत्ता को धारन करने वाले किंग के रूप में जो शक्ती और राइट और रोंग की पावर रखते थे इट मेंस धर्मा विच्ष्वावड तलवार के साथ धर्म को जो धारन करते थे इनका जिक्र हमें मिलता है और लगबग 5000 सालों पहले का जो महा काववे है उस महा काववे के कंटेंट में हम देखते हैं कि शभापरो की बात कहीं गई है और वैस सभापरो बैसिकली ऐसा ही था जैसे कि आज की पंचायत पांच लोगों का समू है यहां ट्रांसलेटेड वर्ड ट्रांसलेटेड किया गया है साब्दिक अर्थ अभिवक्त किया गया है कि पांच लोगों की भूमी का जो बैसिकली आउट ओव दा इंडियन लोग जाकर उन लोगों की सभात सचेज खापंचायत इन हरियाना ऐसी एक सभा के रूप में इसको अभिक्रह में मिलता है। से लिए उसको जोडने पर हमारे सामने अनेक जो सुजाव होते हैं जो अनुसांदान होते हैं हमारी जो समस्याइं उनने समस्याओं के संद्रव निकालने में हमें संतुष्रिकारक리र संतुष्टिकारक research find out होता है और इसके माध्यम से हम बहुत से जो इस्थान है वहां की lifestyle और उनका development और वर्तमान जो development का stages है उनका मिलान कर सकते हैं उनसे मैच कर सकते हैं there are evidence to show that industry civilization survived till about 1500 BC when the Aryans invented India destroy the insane towns with the fire and sword there are many references in the Rig Veda to this intervention by the Aryans tribes देखे Aryans के दियां दो groups की two groups की बात कही गई है pre Aryans and post Aryans जो tribal Aryans थे basically unknown थे और उनकी civilization एक developed civilization नहीं थे परन्तु Aryans के जो गोड़ थे और इंडस्वेली के जो गोड़ थे उनमें differences था यद्दपी समय अंतराल के बाद Aryans ने अडोप्ट कर लिया इंडस्वेली सिवलाजिसम के many roles और regulations को customs को, rates को, magics को and religious traditions को इन सब को उन्होंने स्विकार कर लिया इसका मतलब है कि धीरे धीरे समय अंतराल के बावजूद slowly slowly जब धीरे धीरे आगे बढ़ने की process चलती है तो उसमें बहुत सा बदलाव आता है acceptance आ जाती है उसमें स्विकारोगती मिलने लग जाती है ऐसा ही Aryans के साथ हुआ है Aryan कहां से आए Aryan कौन थे Aryan और सिंदू वेली में क्या relationship थी इन सब के बारे में जो हमारे पास partial information है उस information को gathered करके हम यह conclusion find out करते हैं कि Aryans के द्वारा intervene किया गया इंडेस वेली civilization में और कुछ उनके identify थी कुछ identification के tools थे equipment थे weapons थे traditions थी उनको अडोट किया गया और कुछ इंडेस वेली के जो systems थे life styles थी customs थी rates थी उनको अडोट किया गया दोनों का एक मिला जुला शवरूफ विक्षीत हुआ जो की आगे चलकर इंडेन पोलिटिकल thoughts की background को determine करता है प्रस्ट वोमी का निर्धारन करता है आगे बढ़ने के लिए हमारे पास शाक्षे उपलब्द कराता है basically Aryans assume that they are supreme other than life दस्यू Aryan ये मानते थे कि वो स्रेश्ट हैं वो नोबेल हैं supreme हैं उन अन्ने लोगों से जिनको वो दास कहते थे या उन purified blood वाले वो व्यक्ति हैं उनको ऐसा लगता था रिग वेदा इंडिकेट्स देखिए वेदाव की बात मैंने कहिए वेदाज is the source or the source of verbal literature वो हमारे मुखिक साहित्य की source है it means वेदा from generation one generation to next generation in monologue style and in kush and answer style in form of slokas mantras यह मंत्रों के रूप में slokों के रूप में मोखिक सिक्सिया के रूप में verbal education के रूप में एक पीडी से दूसरी पीडी की और आगे भड़ रहे थे यह भी एक बड़ा विचितर सयोंग होगा जिनके बारे में आगे हम परिचर्चा करेंगे इस थूप में यह प्री-डायान के बात यह था है बहुत है देवर सिवा, दी मदर गोडेज, दी फालोज लिंगा, एंड दी सेक्रेट बुल्ड, आरियंस के जो गोड़ थे और सिंदू, सिविलाजेशन के जिनको आरियंस दस्यू कहते थे, उनके देवताओं में भिन्नताएं थी, व्यापकताएं थी, अलग-अलग थे, वो एक दूस से अपने सिस्टम को, रिलिजिस सिस्टम को बैठ मानते थे, वेदाज पर्टिकोलरी रेफर टू दी दस्यू एज दोज हूँ दिड नॉट रिगनाईज और वर्शिप दे आरियंस गोड और गिव गिप्स तो दी प्रेस्टेस और परफॉर्म सेक्रिस्पाइब, इस पस् अचान नहीं दी गई थी उस समय पूजा के सवरूप में, आरियंस के जो गोड थे, वो आइडेंटिफाइड नहीं थे इनके लिए, उनको कोई गिफ्ट देने का आधार नहीं था, उन गोड की कस्टम्स को, ट्रेडिसंस को मास पिपुल तक पहुचाने के लिए ऐसे कोई क्लरगी क्लास अवलेबल नहीं थी, और ऐसे लोगों ने कोई विशेश ट्याग नहीं किया था, then next topic is how to origin of God in human life, वास्तम में जिसे हम supernatural कहते हैं, supreme power कहते हैं, या जिसको अधरशी शत्ता कहा जाता है, उसने human life में किस तरह से intervene किया, किस तरह से entry कियी उसने, in the strict sense of the term, neither philosophy nor religion excited among the primitive people's आदिमानव, in the earliest stage of human society, मानवी समाज की आरंबिक अवस्ता की विकास में, ये नहीं तो एक दर्शन के रूप में था, और नहीं उनकी एक समझ के रूप में था, दी फूड गैदरिंग हंटर्स ओप दी अरली स्टोन एड्स, दू पासान यूग हैड नाइदर दी इंकलेंशन नोर दी लेजर तो बी इंत्रोपोलोजिस्ट का ये कहना कि जिस तरह से स्लेवरी, बार्बेरियन और स्यूलाइजेसन एरा से हूमन आगे भढ़ता है, उसमें यदि हम देखते हैं तो जो आदि मानु है उसका इस गोड से सूपर नेचरल से कोई सम्मंध ही ता, पूजा से, प्राथना करने से उसका कोई लेना देना नहीं था, the soul impulse that governed their actions was the need to obtain the bare necessities of life, कुछ ऐसी प्रागर्ति परीगठनाएं, व्यक्ति की मर्त्यू के बाद या मर्त्यू कैसे होती है, मर्त्यू के बाद आत्मा का क्या होता है, इन सब के बारे में वह सोचता है, चिंतन करता है, यह उसकी समझ नहीं थी, वह केवल फिजिकल लेवर से जुड़ा हुआ था, वह केवल और केवल सारीरिक सरम अथवा अपनी जीवन का संचालन करना चाहता था, वह केवल सिकार गाह से जुड़ा हुआ था, वह केवल क्लेक्शन ओप फूड चाहता था, फूड गैदरिंग चाहता था, उसके लिए बहुत से टूल्स और वैपन्स यूज़ करता था, वह यह भी मानता था, ही अजुम्ड था, अधर आस्पेक्ट्स और अबजेक्ट्स अब दैम, दे आर मोर पावर्फुल रेदर थान हुमन एड इटसेल्फ जो ट्री हैं, जो एनिमल्स हैं, वह उस व्यक्ती के अपेक्स्ता बहुत सक्ती साली हैं, और जो नेचुरल इंसिडेंट होती थी, लाइक रेनफाल, थ्रेट, वलकेनो, ड्रावट, फ्लड, इन सब को के बारे में बहुत इग्नोरेंस रखता था, उसको नहीं पता था, और उसी के इस इग्नोरेंस ने, मैजिक को, रिलिजिस कस्टम्स को, इमर्ज होने की अपोर्चिनिटी पर दान की, देर चीप कंसन वाज नोर दी अल्टिमेट बेंग और ब्रहमन, बट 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 इस ट्रेगल तो लाइव एंड तो सिक्योर देयर फूट फूट फूट्स, एडिवल रूट्स, एंड फ्लैस ऑफ एनिमल्स, उसका मुखे धेय था जो जीवन का, वै केवल और केवल इस बात से जुड़ा हुआ था, कि वै अपने जीवन को जीने के लिए किस तरह से संघर्ष करता है, और वै कंद, फल, फूल को किस तरह से सुरक्षित रख पाता है, अपने जीवन को चलाने के लिए वै पास्विक सक्तियों से खुद को कैसे बचा सकता है, यही उसका जीवन था, इस परकार से, थास इन दे डे टू डे लाइफ, प्रिमिटिव मैन आदी मानव, वर आलवेज गाइड़ेड बाई ये, स्पॉन्टीनियस मेटेरिलिस्ट आउटलूप, वै भूतिकतावादी दर्शन से अपना अथवा अपने एक्जिस्टिंग लाइफ को प्रोटेक्ट क करने के लिए गाइड़ेड होता था, with each advance in the mastery of nature, प्रकरती का जो जादू गिरी है, their horizons widened, but their knowledge of nature and its properties was very limited, their vast range of natural phenomena was beyond their comprehension and therefore struck them with away, उसमें कोई तेरे मेरे की भावना नहीं रही, और उसके पास इतनी कोई property collection की desire नहीं थी, वै केवल और केवल अपने जीवन को ही संचालित करना चाता था, और इस जीवन प्रनाली में जो प्राकरतिक प्रिदिर्शे उसके सामने available होता था, उसके समगर शंगरहन को देखते हुई वह इस प्रकरती की गठना करम को समझने की पार्शिली कोशिस करता है, देवर इग्नोरेंट थू, आप दी नेचर आप हुमन कांसियसनेस और इस रिलेशन तो दे मैटेरियल वर्ड, जो भोतिकतावादी संसार है, और जो व्यक्ती की चेतना की प्रकरती है, उस प्र करती के बारे में, और कॉंसियसनेस के बारे में, अथो हम कह सकते हैं कि जो लेवल आप हुमन इंटेलिजेंस होता है, उसके बारे में उसको अज्यानता थी, वह नहीं जानता था, इस इग्नोरेंस वाद रेस्पोंसिबल फूर दे इमर्जेंस ओफ मैजिक, टोटेमिज्म, बैसिकलिए साउथ इंडिया का एक मैजिकल रेड्स है, जोर्ज थॉम्सन के अनुसार, थॉम्सन डिफाइंट स्टोटेमिज्म एज दी मैजिको रिरीजियस सिस्टम केरेक्टरिस्टिक्स ओप ट्राइबल सोसाइटी जो आदी वासी समाज है, उस समाज की जादूई और प्रणाली का एक उत्सव है, ओकेजन है, और उस ओकेजन की मान्यता यह है, कि उन लोगों का, इट मेंस, पिपूल्स विद्धी नेचर, इमर्स प्रॉम वन साइकल एंड वन सैल्स, ट्राइबल जो प्रकरती को अपने जीवन से जोड कर मानता है, उस ट्राइबल कम्यूट का, उस ट्राइबल कम्यूटी अजूम देट, नो डिफ्रेंसेज बिट्विन दा, नेचर, एंड हिमसेल, एंड हिूमन, प्रकरती और मानों के बीच कोई भेदभाव नहीं है, वो एक ही कोशी का से निर्मित है, और इसलिए उसको लाइविदी नेचर, शुट बी लाइव उसे प्रकरती के साथ जीना चाहिए, उसे प्रकरती के साथ जीना चाहिए, उसे प्रकरती के बिना नहीं जीना चाहता, वे जीवों को नहीं चोड़ना चाहता, वे उनके साथ एजिट ट्राइवल कम्यूटी के रूप में सुट बी लाइव रहना चाहता है, जीना चाहता ह हिंदी मीडियम वाले चात्रों को समझ में आ रहा है न इस सर इंगलीज मीडियम वालों को ठीक है ठीक है ओके इसका मतलब है कि किस तरह से जिसे गोड कहा जाता है जो कल बच्चा पूंच रहा था वाट इस डिफरेंसे बिट्वी लॉड और गॉड जिस सूपर नेच्रल की बात की जाते है उस सूपर नेच्रल का इमर्जेंस इस दिस सिम्बल ओप इग्नोरेंस ओप हुमन वह मानों की अज्ञानता का सिम्बल है प्रतीक है कैसे उसका उदे हुआ उस जो सिच्वेशन अवलेबल थी उस सिच्वेशन के बाद ऐसे सूपर नेच्रल का इमर्ज होता है और हाव दिस सूपर नेच्रल बिकम एग्जिस्टिंग स्टाइल एंड एजे बिकम एजे इंस्टिटूशन एक संस्था के रूप में ये किस तरह से इस्थापित हो जाती ह है किस तरह से इसने एक इंस्टिटूशन का स्टीटस अचीव कर लिया और जो अब कंट्यूनु है एनिमिज्म एन अदर मिस्टिकल एंड रिलिजिस कंसेप्शन और रियालिटी थ्रो विच दे होब तो प्रोविटिएट दिवर्थ आप ती अनिंटैलिजेबल एंड इंस्ट्रक्टेबल फोर्सेज अब नेचर ये तमाम तरह के प्रकृति की प्रिगटनाएं उन वास्ति प्रिगटनाओं से दूर होते विए भी धार्मिक अवधारणाओं की यथार्ता और उनकी जादूईगिरी और उन प्रिगटनाओं के पीछे का जो बैक्राउंड है या वस्तुती इस्तिती है उसके बारे में उस सरंचना के बारे में उन ताक्तों और सक्तियों के बारे मे जो प्राकर्थिक पावर्स होती है नेचरल फोर्सेज होती है उनके बारे में वे नहीं जानता है और इसलिए प्री मैन के द्वारा उस प्रिमेटिर सोसाइटी के द्वारा ये अजून कर लिया गया कि who is the background of this incident इन नेचरल इसिडेंट के पीछे कौन है who is the backshide उनके पीछे के और कौन है इमेजन किया गया उसके द्वारा उन इमेज को स्टॉन्स पर उतारा गया सिलाओं पर उतारा गया उनकी self-conscience नेंस इमर्ज होने लगी और उस human consciousness के आधार पर उस human consciousness या मानवी चेतना के आधार पर उसने चित्र बनाए चल चित्र बनाए और उन चित्रों में उन इमेजेज में उसने उन इमेजेज को find out किया जो उसने देख रखी थी ऐ जे बुल मैंने का ऐसे बैल की चित्र घुडे का चित्र प्रकरती का चित्र पेडों का चित्र आग का चित्र as a god of अग्नी वायुजी से करता है यम, वरुण, चंद्रमा मून, सन एट्सेक्टरा इस बिकम गौड वो देवता बन गए उसने उनको देवता बना लिया एनिमिज्म कोर्रेस्पॉंडेट तो ए लो लेवल अफ डवलपमेंट अफ दे प्रोडेक्टिव फोर्सी ये उत्पादंकारी सक्तियों का एक ही निस्तर होता है इग्नोरेंट ओब दी ट्र्यू नेचर खीर के लिए अनिवेस्स सघिस्वर क कि यहिपस्तरस दोड्टिश्ट शिकर भी प्रिविज्ट भी बस्तरस लिएक्ष देव 반ए प्र लिएस अनेशन थे सक्तिक एकि एकमि अमर्तव संक्नितS इर्वान कोर्थ साँруж प्र देवारी बीस्तर है जब धीरे धीरे चेतना विक्सित होने लगती है उस चेतना के साथ ही उसकी भावनाएं उसकी अभीवर्तियां उसके विचार जनम मृत्यू से जुड़ी हुई परिगठनाएं वे समझ नहीं पाता है और वे सोचने लगता है उसकी human consciousness का emerge होता है इमेजिन करने लगता इन सब चीजों के पीछे मानिवे चेतना ने एक काल्पनिक प्रिगठना को चित्रित किया उदित किया और उसी imaginary concept का result था God ओ माई गॉड मूवी में अथवा पीके मूवी में आप देख रहे मैं यह नहीं कर रहा है कि मूवी बैड और गूड है परन्तों उसमें कुछ जो रियल्टी होती है उसको imaginary concept में हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है how to identify हम कैसे कर सकते हैं एक man को identify कैसे कर सकते हैं हम exam में pass होने के लिए क्या करते हैं हम समझने के लिए क्या करते हैं अपने fear से protect from fear भैसे अपने आपको बचाने के लिए हम क्या करते हैं इस वर से praise करते हैं प्राथना करते हैं यह सब चीजे that time was not available but beyond the time they have emerged with the human consciousness and with the human life style the belief the human thoughts ideas and emotions it means human consciousness has emerged in that time were supernatural forces independent of the material body was the basis of rudimentary religious and idealist tendencies among the primitive people आदी मानों की ये तमाम तरे की परंपराओं को इन रूडी वादियों को धार्मिक परी गटनाओं को भोतिक सरीर के साथ स्वतंत्र प्राकरतिक गटनाओं के साथ सूपरनेच्रल के साथ उसने अपने विचारों को उसने अपने चिंतन को और उसने अपनी भावनाओं को व और इस्वर और इस्वर तथा इस्वर के साथ की जाने वाली प्रात्राओं से ही संब्दित नहीं रहा है Religion in its widest sense is the totality of human religion, action, objects and ideas embodied in the belief in the supernatural Belief in the supernatural is the essential characteristics of all religions and is their basis क्या आपको ऐसा लगता है कि कोई भी religion without supernatural के exist करता है Impossible, it is absolutely impossible Like religion, Sikh religion, belief in Guru Nanak Dev Islam religion, belief in पेगंबर मुहमद साथ Christian religion, belief in ईसाथ मसी Hindu religion, Jen religion, Bod religion, Parsi religion, etc. Folk religion, Zambeswar, Vishnoy, Vishnoy, Siv ये सब क्या है Sumit Chaudhary, क्या आप बता सकते हो कि ऐसे religion का नाम जो बिना किसी प्राकरतिक सक्ति में अथ्वा किसी व्यक्ति में विश्वास करे बिना एक्जिस्ट करता हो Amit Mandibal Arian Chaudhary, can you explain Hardik Bhagdi Can you tell me any religion exist without the belief of supernatural power and special person स्थापित करते हैं तब आइडेंटिफाई करता है जिस दीन इलाही की बात कर रहे हैं वो ठीक ऐसे ही है जैसे आत्मी सबा वाज एस्टाबलिस्ट बाई दी राजा रामों राए लिब्रनेस इन रिलिजन वे किसी धरम में उदारता का सिंबल होता है कि आप सब लोगों को विदाउट एनी आइडेंटिटी एक रूल्स को फोलो करना है लेकिन ये कहां तक सपल हुआ ये कभी सपल नहीं हुआ पार्शली सक्सेज उसने अचिव की लेकिन वे रिलिजन के रूप में इस्टाबलिस नहीं हो पाया यदि रिलिजन की हम बात करते हैं तो रिलिजन विदाउट आइडेंटिटी एक जिस्ट नहीं करता इट मेंस आल्दो ही एकजिस्ट इट मेंस देट इस धर्मा देट वाज नोट रिलिजन वे ना तो रिलिजन था और ना ही रिलिजन है इट मेंस देट इस धर्मा वे धर्म है वे है उन मैंटल बैलियर से दूर है जो मांसिक बंतन जैसे की पंजाब नोजवान सभा भगत सिंग के द्वारा इस्थापित की गई और भगत सिंग said that, कहते हैं कि उसकी पंजाब नोजवान सभा में सभी लोगों का स्वागत है बले ही वो पगड़ी के साथ आता है बले ही वो जनेव के साथ आता है बले ही वो टोपी के साथ आता है it means no any mental barrier of person on human वे व्यक्ति पर और मानों पर किसी परकार का मानसिक धार्मिक बंदन नहीं है कि वे उस आइडेंटिटी के साथ आए और beyond the identity I, without the identity I it means that is not religion, that is dharma वे मानोता के हित्मे है वे जन हित्मे है इसलिए यहाँ पर जो व्यक्त किया गया है कि जब हम human संबंदों की बात करते है मानों संबंद it means marriage, death, birth, birth occasions, math occasions, death occasions, etc actions जो हम कारिय करते है it means our culture, objects जिस परकार से हम type of worship है और God है, object करने का तरीका है हम अपने आपको represent करते है त्याग देते हैं अलग-अलग तरीके से जंजीरों से पीटना बली दे देना ददगते हुए अंगारों पर चलना सफेद वस्तर पहनना नंगे पैर चलना बिना वस्तरों के रहना तमाम तरह के actions और objects हैं आइडियाज हैं वो एक belief in this supernatural को reflect करते हैं इसलिए any religion की ये essential characteristics होती है कि वह supernatural में बिलिप करें तभी वो religion होगा अन्य था रिलिजन नहीं होगा to say that magic is the corner of science is also untenable belief in magical powers was not the result of knowledge but of ignorance and superstition history shows that science accroses precisely in the process of fighting against the false conception of nature, against rituals, against magic, against other superstitions जो भी हमारी ऐसे अवधारणाएं अवचेतनाएं और मिथ्या अभी व्यक्ताएं हैं जूटी रिती रिवाज हैं जादू टोना है उन सब को नकारने का कारी करता है विक्यान इसीतरे no temple as a special place for worship has been discovered in the Indus Valley, Sindhukati Sabyata में किसी मंदिर क्या उसेस हमें अभी तक नहीं मिले हैं The religious relies to the ancient days exist mostly of the form of seals, fibrance, terracotta and stone image which throws some light on the beliefs and customs of the people इन सब को अभ्यक्त करने के जो चित्रांकन किये गया है वो सब human consciousness की या imaginary consciousness का result था इसी तरह से जो सिंदुकाटी सब्यताएं थी उनके जो पूजा अर्चना के आधार थे उनके जो गोड्स थे डिफरेंट थे और अलागलग जो नेचर थे उसको उन्होंने अभ्यक्त करने की कोशिस की है सिवा के रूप में और अन्नी जो गोड्स हैं पसुपतिनात के रूप में या त्रिम्फंतम नट्राज जो नास्ते वे नट्राज की डांसिंग ए त्रिम्फंतम नट्राज की बात कही गई है उसको भी worship का अधार माना गया है बात में चलकर विदाउट टेमपल पर्टिकोलरी ओप दी काल्ट ओप दी बॉल जो पास्वों की बली दी जाती स्पेशल रूप से पैल की बली या सांड की बली जिसको आप के सकते हो यह सबसे इंपोर्टेंट कोटिशन है की वास्तम में ऐसा जो इंडस्चिव लाइजिसंस का वर्शेप सिस्टम था आया लाइफ इस्टाइल थी सोचल लाइफ इस्टाइल थी वो वेदिक बिलिप्स को अभिव्यक्त नहीं करता है परंतु एक एक एंटिसेप इतिया से ब्राहमनवाद के रूप में उसको इस्थापित करने का मुख्यादार था अर्ली आर्यांस फेले प्रेटू सूपरस्टिशन अंसाइन्टिफिक एंड मिथोलोजिकल कंसेप्ट ऑफ रियलिटी जो यथार्ता से बहुत दूर थे ऐसे काल्पनिक उर्टत्व मिमा आर्यांसा एविज्ञानिक की उतनतियां दे एक्स्टरनल टेरिरेस्टिल फोर्सेज विच कंट्रोल दे डेली लाइफ अजूम दे फोर्म ऑप सूपरनेच्रल फोर्सेज जो प्रम्सक्तियों की द्वारा कंट्रोल करती हैं उनको अभिव्यक किया जाता उनको बताया जाता है इस वाज हाव गोड्स लाइक इंद्र जैसे इंद्र वगवार एज इन्दर के बारे में कोई जानता है आप में से हैं हूइ जिंद्र को जैसेह कोई आज करेंगे वह उन देवताओं की आठ आठ देवता से मने एड जो गोड्स मुद्द सकिंट करता है So it's known as Supreme God उसे महा देवता कहा गया है Supernatural भी आप कह सकते हुए महा देवता है उसको धारण करेगा इसलिए इन सब के बारे में हम जिक्र करें किस तरह से इस Supernatural ने इस्वर के रूप में उनको इजाद कर लिया गया ये तमाम तरह के फेस हैं जो चित्र हैं, कपड़े हैं भारत माता ये सब imaginary concept of human consciousness है वरुन सूर्ये came on the scene and accident a powerful influence on the everyday life of the primitive Aryans जो प्रारंबिक आर्ये आदी मानों के रूपिय आर्येंस थे उनकी रोजाना की जीवन परकरिया में उन सब ने इसको accept कर लिया उन सब में ये अभिव्यक्त होनी लगा और इसे इतना ही नहीं ये powerful influence रखने लगा इतना अधिक प्रभाव रखनी लगा कि उसको नकारा नहीं जा सकता such as in full instance if I said that मैं चाहकर भी दिपावली के आवसर पर जो दीप प्रजुलित किये जाते हैं और जो लक्समी गनेश और सरस्वती माता की जो वर्शिप की जाती है उसको भुजा नहीं सकता बंद नहीं कर सकता वाई जो जिस घी मेलक और तमाम तरह की जो fruits होती थी उनका अपन प्रस्तुत करते हैं उसके सामने रखते हैं क्या ऐसी आग को पानी के माध्यम से जलाया जा सकता है यह संभव नहीं है क्या उस अगनी के उपर घी की जगे पानी डालकर जोत ली जा सकती it is impossible मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता because that time powerful influence on everyday life of the primitive Aryans todays and nowadays आज के दिनों में यह मेरे उपर powerful influence है on the everyday life में कि मैं चाह कर यह ऐसा नहीं कर सकता for instance why I am an atheist written by Bhagat Singh you should be read out मैं एक नास्तिक क्यों हूँ Bhagat Singh की दोरा लिखी गई पुस्तक को हमें फढ़ना चाहिए in sort they convinced their gods in their own image this was how the Vedic gods originated वास्तम में जो ऐसी supernatural powers से उनको इजाद किया गया identify किया गया चित्रांकन किया गया image create की गया और इस तरह से Vedic इस स्वर जो थे वो originate हुए the task defeating the non-Aryans who were living in a more advanced civilization was by no means an easy one so they turned the gods for health prayed for victory in the battles the Rig Veda abounds in such place her is on one तमाम तरह के जो primitive society के persons थे अपने हंटर के लिए अपने फूट गैदरिंग के लिए supernaturals के साथ pray करने लगे अपने साथ उनको जोडने लगे अपने साथ concern करने लगे और एक unscientific human consciousness को उन्होंने डवलब कर लिया और इसका symbol है वेदिक literature में रिगवेद के अध्याय दस के जो श्लोक 228 है उसके अंतरगत लिखा गया है the evil doing does you is around us जो पूरे दास हैं या मूर्क लोग हैं जो हमसे गिरे हुए या हमारे तुलना में जो निमतम स्रेणी के लोग हैं हमारे तरफ हैं senseless उनको कोई समझ नहीं है keeping false laws जो की जूटे तत्यों को चेतनाओं को अपने साथ रखते हैं जो के आदमी ही नहीं है inhuman oh slayer of enemies ऐसे दुस्मनों से ऐसे दुस्मनों के लिए ऐसे दुस्मनों के तुलना में बैटर दे वैपन्स आप दी दास वास्तम में जो दासों के हत्यार हैं उन हत्यारों के रूप में स्विकारोती स्रेष्ट होगी है इस्वर या जो जिस गोड के बारे में बात कर रहे हैं उस गोड से प्रे कर रहे हैं प्रातना कर रहे हैं जब ऐसा समाज विभाजित हुआ इसका मतलब है कि सिकार करने से पहले अभी भी आप देखेंगे अने एक बार जो क्राइम करते हैं उससे पहले पर्मिशन आप गौड ली जाती है पसु बली देने से पहले इस वर के हाथ जोड़े जाते हैं और तमाम तरह के ऐसी गटना करम ट्राइबस में और इस पेसर रूप से साउथ इंडिया में आप इसको देख सकते हैं अत्वा हम भी यग करते हैं और तमाम तरह की पूजा अर्चना और जो भी किया जाता है अब क्राइम हम नहीं कर लिया है तो इस वर से माप्री नामा करते हैं कबूल नामा करते हैं कॉन करते हैं यह सब क्या है यह इसी का रिजल्ट है जो हिस्ट्री मैंने आपको बताए है जो इंडिन थोट का बिगिनिंग गए रहा था उसी का परिणाम है जो अब बहुत सतावियों बाद एक बैटर फॉर्म में आ चुका है वैं जब समाज वर्गों में विभाजित हुआ दे बड़े पेमाने पर उनकी द्वारा ये त्याग किया गया इसको छोड़ा गया बंतरों का उच्चारन किया गया और परफॉर्म किया गया इस कांसियसनेस को गोर्ड कांसियसनेस को सूपर नैचरल कांसियसनेस को अभिव्यक्त करने के लिए प्रोफिसेंट के रूप में लाबकारी तत्यों के रूप में उन परशिक्षित सादों के रूप में रिसियों के रूप में यह हम कह सकते हैं कि प्रुहित के रूप में इसका मतलब कह सकते हैं कि एक specific person जिसको specific functions को operate करने के लिए जाना जाता है such as sophist in Greece and western political thought जैसे कि पासिमी राजनितिक चिंतन में sophist word का यूज किया गया है as well as the term persist in use in Indian political thought भारती राजनितिक दर्शन में उस sophist के इस्तान पर इस सब्द का यूज किया गया है जो जाने जाती थे ब्रहामीन नौट ब्रहमान इट मिन्स नौलेजवल पर्शन इट मिन्स दे पर्शन वो व्यक्ति जिनको वास्तम में आइडेंटिफाई किया गया high class of society समाज के उचितम वर्ग के रूप में समुए के रूप में not caste thus become the dominant and most influential selection in the early Aryan society और वास्तम में इसका मतलब यह नहीं कि उन्हों discrimination किया जो उन्होंने कारिक किया जो influence रखा और जो sacrifice किया उसका result था कि उनको एक special category के रूप में पहचान मिली और उस पहचान को इस वर्ग के द्वारा बरकरार रखा गया और beyond that time Brahmins become as a Brahman society दी ओरेजनल आइम वास्तम उद्दे से इसका ऐसा नहीं था वेद्युक रिच्वल वाज नोट अटेंमेंट अब मौक्ष मौक्ष की प्राप्ती ही इसका मूल दे नहीं था और दे रिलाइज़ेशन और ब्राहमन इट वाज सो तू सिक्योर दी गुड थिंग्स लाइफ चिल्रेंट वैल्ट और दी लाइक और एक्स्ट्रिमेंट दी आइमी दुस्मनों से अपने आपको बचाय रखना उनको प्राजीत करना अपने परिवार का अपने संपती का औ करना और सम्वंधन करना इसका मूल देखा, such as यजना और सेक्रिफिशल रेट्स पर्फोर्म्न इन प्रोपर मैनर एंड अकॉम्पाइट वाई दी चैंटिंग और मंत्राज विदाउट एनी एरर वाज सपोर्ज तू भी सुफिशियंट ओर दी अटेंमेंट अप वन्स डि के उचारन करना और उस एम्स को अचीव कर लेना और उन जादू टोने को अत्वाद्धार्मिक रीती रिवाज को निस्पादित करना थस स्लोली एस सूपरिस्टिस फैथ इन एलाबरेट सेरिमोनियल्स रिच्वाल्स एंड सेक्रिफिशियल रैट्स ये धीरे धीरे एक ऐसी अटूट परंपरा के रूप में इस्थापित हो गया पहचाना जाने लगा जो उत्सों पर जो अपनी खुशियों का इजहार करने पर जो त्योंहारों पर इस्थापित हुआ ओवेज दे माइंड अब दी पीपल लोगों के दिलो दिमाग पर उनोंने घर कर लिया प्रोहित ब्रहामीन प्रिस्टिस नोट ब्रहामीन प्रोहित हुप्रेशिदाइड ओवर दी पर्फोर्मेंस अब दीज यजनात और हुग इंस्ट्रक्शन पूर दी करेक्ट चैंटिंग अब मंत्राज यही वे क्लास था वरग था जिसके द्वारा इस वर्बल वेदिक लिट्रेशर का प्रनोंसिशन किया जाता था विदाउट मंत्रों चार किया जाता था विदाउट अनी एरर बिकम मोर और पावरफुल वो धी दीरे बहुत सक्तिसाली बन गए रिसी अंगिरस बहारदवाज कर्ण रिसी वसेस्ट और अधर रिसी सैज्ट वर दी प्रोमिनेंट प्रोहित आप देट टाइम और इंजियन रिसीयों का मैंने नाम लिया है नी संदे है नोलेबल नोलेजेवल प्रिशंस के रूप में व्य स्विफिलाइजियसं को इस कलुचर को इस सकस्टम्स को और इस स्थापित किया मैं आइडेंटिफाई किया और falling कि लोगों के allt रग में अजुफ़ दिया को सथापित कर दी इसलिए इतना आसान नहीं यह जो आज कलम कहते हैं वो इसलिए आसान नहीं इस अराउंड इंपोशिबर दे गोड्स वर्शिप्ट वर्द ओर्डरी एलिमेंट्स ओप नेचर एंड दी आफरिंग गीवन तो दी गोड्स मिल्क घी ग्रेन सॉम इन सब को उफर किया जाता था पूज आर्चना के माद इस इस तरह से बाटर सिस्टम के स्थान पर मोनेटरी सिस्टम आया तो मुद्रा और पैसा दिया जाने लगा जैसे गनेश मंदर में जाओ और आप पचास रुपे दान पेटी में रखें या लड्डू छड़ाएं जो भी है बट इन कॉर्स आउप टाइम दे रिच्वल बिकम an institutional in itself यह सबसे बड़ी बात है कि जो ऐसी व्यक्तिगत इंडेपिडेंट आइडेंटिटी थी इंडूजल आइडेंटिटी थी वीकम इंस्टिटूशनल आइडेंटिटी यह संस्था बन गई और संस्था की पैरोकार स्थापित हो गई इस दुनिया का सत्य जानने के लिए सही और गलत को जानने के लिए सिक्सक के पास बैट कर जो नोलेज को गेन करता है सत्य को जानता है उसे ही उपनिशद की रूप जो लिटरेचर था वेदिक लिटरेचर था उस वेदिक लिटरेचर की कंटिनिटी ही उपनिशद है in general sense are continuation of Vedas and are known as the Vedanta or concluding portions of the Vedas in content however they indicate a new direction in the development of philosophy it was the period when side by side with religious rituals speculative कालपनिक philosophic दासनिक थोट बिगन तो ब्लूम इन इंडिया और इन सभी में गया वाहिल दी ब्रहामान्स वर दी क्रियेशन और ब्रहामेन प्रिसेस्ट देख इट मिंस ब्रहामान जिसको आप कहते हो यह प्रोहिज जिसको आप कहते हो यह वास्तम में उन प्रिसेस्ट का knowledgeable प्रशन का क्रिशन था not caste not class at that time अपनिसर ओनेंडिफिलोसोपिक speculative in which शत्रिये also played a prominent part और इनको प्रोटेक्ट करने के लिए increase करने के लिए चत्रिये के रूप में आगे बढ़ाने का एक प्रियास किया गया books were unknown in the early Arians इस समय जो पुस्तके हैं उनका कोई ज्यान नहीं था ज्यात की कि लाइन हैमन्स आफ प्रोट और रोट ऐन प्रोम आज जोंग के रूप में तो अलड़ी विए अजो प्रोटेक्ट की सब्सक्राइब उनका की अजड़ी अजड़ी तर्वीद की अजड़ी तो जो जड़ी ठाटीड नगट्राइब ले देप्रोटेंशोग तो रूड़ इन कविताओं के रूप में, स्लोकों के रूप में, मंत्रों के रूप में इनको अभिव्यक्त किया जाता है, जो वर्बल लिट्रेचर आप इंडियन पॉलिटिकल थोट्स है, दे वेदास थसकैन भी सेट तू हैव डवलप इन तू स्टेजिजिज इनका दो इस्तरों पर व ग्रूप में इनको सनरंचित किया गया है, सनरक्षित किया गया है, आगे बढ़ा गया है, and the second of the composition of those skate heavens into the four compact groups of सहीताद, already defined, रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद, अधरवेद, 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 अधरवेद इन वेदों में चार वेदों की बात कही है, ग्रूप की बात कही है, जो लिट्रेचर के रूप में, वर्बल लिट्रेचर के रूप में हमारे पास अवलेबल है, उसको अभिवेक्ट किया गया है, मैक्स मोलर ने वेदों की जो रचना काल उसको लेकर अभिवेक्ट किया है कि around 1000 वर्षा इसा पूरू और 800 इसा पूरू की लगबग इनका लिखांकन किया गया है. Max Muller holds the basis of religious and victorious evidence. The primitive heavens of Rigveda belong to the period between 1000 and the later portions between the 800. रेफ्षान also suggests that the most ancient heavens of Rigveda dead from a period at least years before the Christian era. ये इसा से लगबग 1000 साल पहले या थो 800 साल पहले. According to Radha Krishnan, there is evidence to indicate with some certainty that heavens were current 15 centuries before Christian. इसा से लगबग 1500 या 15 सताब इसा पूरू ये अभिव्यक्त किया गया था. इस तरह से हम वेदिक साहिती तक अपनी history को, political thought को trace out करते हैं. और अब वेदों के बाद वेद जो मुखेहिन में क्या अभिवक्त किया गया है? उपनी सदों में क्या अभिवक्त किया गया है? पुराणों में क्या अभिवक्त किया गया है? in brief we will discuss then political ideas of Manu we will discuss then political ideas of Manu Manu की राजने की चिंतन के पारे में next Monday को क्लास में discuss करेंगे उसका topic होगा political ideas of Manu today's my lecture has been completed now session is open for your chosen